हेलो स्टूडेंट्स, welcome बच्चों। बच्चों जैसा कि आप जानते हैं कि हमने dual nature of, dual nature of radiations means light prove किया पिछले लास्ट लेक्चर में। तो बच्चे उसके बाद ये है कि, अ, जैसे कि लाइट का हमने प्रूव किया तो अब मैटर का प्रूव करना है कि मैटर जो है वो, अ, मैटर जो है वो उसका भी ड्यूल नेचर है। मींस ड्यूल नेचर में आपको पता ही है कि हम ड्यूल नेचर की बात कर रहे हैं, particle nature as well as wave nature. तो हमें ये कैसे पता चला कि मैटर का भी ड्यूल नेचर है, पार्टिकल नेचर भी है और वेव नेचर भी है। तो आपको पता ही है, मैंने आपको बताया है स्टार्टिंग से कि जो मैटर मीन्स जैसे सॉलिड, लिक्विड और गैस, एनीथिंग which occupy space. तो मैटर जो है वो किससे बने होते हैं? एटम से। Atom is its constituent particles. तो एटम का जो सब एटॉमिक पार्टिकल है ये भी मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हाँ, इलेक्ट्रॉन का हमने प्रूव करना है कि मैटर के इलेक्ट्रॉन का पार्टिकल नेचर भी है और वेव नेचर भी है। अगर इलेक्ट्रॉन का, अ, अगर इलेक्ट्रॉन का ये प्रूव हो जाता है कि उसका पार्टिकल नेचर भी है और वेव नेचर भी है, तो हम ये कह सकते हैं कि, अ, जो मैटर है उसका पार्टिकल नेचर भी है और वेव नेचर भी है, क्योंकि electrons are present in, uh, the atom and atom combines to form matter. तो हमें इलेक्ट्रॉन का प्रूव करना है कि इलेक्ट्रॉन का पार्टिकल नेचर भी है और वेव नेचर भी है। तो बच्चे क्या है, सबसे पहले इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए, अ, verification of dual character of electron, के इलेक्ट्रॉन का ड्यूल करेक्टर जो है वो ऐसे प्रूव हुआ। उसके लिए सबसे पहला एक्सपेरिमेंट जो किया वो डेविसन और जर्मर, ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, और क्या एक्सपेरिमेंट किया वो समझना है भाई। डेविसन और जर्मर क्या करते हैं, 1927 में, अ, वो क्या करते हैं कि समझना है, डेविसन और जर्मर क्या करते हैं कि एक, अ, निकल क्रिस्टल लेते हैं, निकल क्रिस्टल लेते हैं। निकल आपको पता है एक मेटल है, निकल का क्रिस्टल उन्होंने लिया और निकल के क्रिस्टल के ऊपर उन्होंने क्या डाला, बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स डाली, ठीक है, बीम ऑफ इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन्स डाली मींस लाइट डाली। तो जब डाली बीम उन्होंने इंसिडेंट बीम डाली इलेक्ट्रॉन की, डालने के बाद उन्होंने क्या किया कि इसी निकल क्रिस्टल के आगे एक फोटोग्राफिक प्लेट लगा दी, एक फोटोग्राफिक प्लेट लगा दी। फोटोग्राफिक प्लेट आप समझते हो कि जैसे कि ओल्ड फैशन में या आज भी आप एक्सरे जब करवाते हो तो एक्सरे की जो आ, हमारे पास इमेज आती है वो फोटोग्राफिक प्लेट की इमेज के थ्रू आती है। तो वैसे ही एक फोटोग्राफिक प्लेट जो है इस निकल क्रिस्टल के आगे लगा दी कि इसके ऊपर जब ये लाइट पड़ेगी, इंसिडेंट बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन पड़ेंगे, तो जब ये लाइट इसमें से पास होगी तो उसके आगे ये फोटोग्राफिक प्लेट लगा दी। तो ये फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर जो इमेज ऑब्टेंड होगी उस इमेज से पता चलेगा कि इमेज हमारे पास ऐसे आई। तो फिर से देख लो कि डेविसन और जर्मर क्या करते हैं, एक निकल का क्रिस्टल लेते हैं, उस निकल के क्रिस्टल के ऊपर बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन को इंसिडेंट करते हैं और यहाँ पे उसके आगे एक फोटोग्राफिक प्लेट लगा देते हैं कि उस फोटोग्राफिक प्लेट इसलिए लगाते हैं कि ताकि वहाँ पे एक इमेज ऑब्टेंड हो। तो बच्चे क्या होता है कि जब डेविसन और जर्मर अपना एक्सपेरिमेंट कंप्लीट कर लेते हैं तो वो क्या देखते हैं कि जो फोटोग्राफिक प्लेट है वो उस प्लेट को वो एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि उस फोटोग्राफिक प्लेट पे इस टाइप की जो है वो इमेज जो है वो ऑब्टेंड होती है। जब वो इस टाइप की इमेज देखते हैं कि भाई इस टाइप की इमेज ऑब्टेंड हो रही है, तो वो देखते हैं कि ऐसी ही इमेज जब एक्स रेज के केस में की जाती है, जब एक्स रेज का एक्सपेरिमेंट किया जाता है तो एक्स रेज का जब इमेज वो फोटोग्राफिक प्लेट पे देखते हैं तो सिमिलर ऐसा ही इमेज जो है वो उनको दिखता है। तो सिंस जो एक्स रेज हमारे पास होती हैं उनका वेव नेचर होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी में ये पहले से बताया गया है कि एक्स रेज का जो नेचर होता है वो वो वेव नेचर होता है। और अगर एक्स रेज का वेव नेचर होकर फोटोग्राफिक प्लेट पे ऐसी इमेज बनती है तो डेविसन और जर्मर जब एक्सपेरिमेंट करते हैं तो उन्हें भी सेम इमेजेस, ऐसी ही इमेज जैसे ये ऑब्टेंड हुई हैं ये फोटोग्राफिक प्लेट पे सिमिलरली कि जैसे एक्स रे की ऑब्टेंड होती हैं वैसे ही उन्होंने उन्हें मिली। तो उन्होंने कहा कि अगर एक्स रेज की जो इमेज है वो इस टाइप की हमें मिलती है कि जिनका वेव नेचर है, तो it means अगर इलेक्ट्रॉन्स का भी हमें ऐसी ही इमेज मिल रही है फोटोग्राफिक प्लेट पे, तो उन्होंने कहा कि it means कि अगर एक्स रेज का ऐसा इमेज है तो इलेक्ट्रॉन का भी ऐसा इमेज आ रहा है, तो it means उन्होंने कहा कि अगर एक्स रेज का वेव नेचर है तो आ, इसका एक, आ, उसका इलेक्ट्रॉन्स का भी जो क्या है वो वेव नेचर है। वो सिर्फ उन्होंने इस फोटोग्राफिक इमेज की बुनियाद पर ये कहा कि एक्स रेज का फोटोग्राफिक प्लेट पे भी ऐसी इमेज होती है, क्योंकि एक्स रेज का कौन सा नेचर है, वेव नेचर है। तो उन्होंने कहा कि अगर इलेक्ट्रॉन्स का भी ऐसा ही ऑब्टेंड हो रहा है फोटोग्राफिक प्लेट पे, तो उन्होंने कंक्लूड किया कि it means electron का भी कौन सा नेचर है, वेव नेचर है। यही उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में किया बच्चे कि डेविसर और जर्मर ने 1927 में ऑब्जर्व किया कि when a beam of electron is allowed to fall on the surface of a nickel crystal, कि जब उन्होंने अलो किया निकल क्रिस्टल के ऊपर फॉल की किसको, बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन को, and the scattering or reflected rays are received on the photographic plate, कि जो वहाँ से इमेज ये वाली जो रेज हैं, ये रेज इंसिडेंट हैं और यहाँ से ये रेज जो हैं वो स्कैटर होके जाके किसके ऊपर पड़ रही हैं, ये फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर। ये फोटोग्राफिक प्लेट उन्होंने लगाई हुई है। तो जब उन्होंने फोटोग्राफिक प्लेट पे लगाई तो उनके पास जो डिफ्रैक्शन पैटर्न जो है वो ऑब्टेंड हुआ। तो ये डिफ्रैक्शन पैटर्न के अंदर बहुत सारी कंसेंट्रिक रिंग्स थी, जैसे कि ये आप फोटोग्राफिक प्लेट की इमेज को उन्होंने खोल के लिखा हुआ है कि यहाँ पे बहुत सारी कंसेंट्रिक रिंग्स उन्हें दिखाई दे रही हैं, एक रिंग, दो रिंग, तीन रिंग, चार रिंग, पांच रिंग। तो उन्होंने कहा कि ये कंसेंट्रिक रिंग्स जो हैं उन्होंने फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर दिखाई दी। दिखाई कैसे दी कि ये इंसिडेंट फोटोन डाले उन्होंने निकल क्रिस्टल के ऊपर, यहाँ से ये रेडिएशन जो है ये रिफ्लेक्ट हुई और फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर जाके पड़ी। इस फोटोग्राफिक प्लेट को जब उन्होंने एनालाइज किया तो एनालाइज करके वो देख रहे हैं कि इस टाइप की जो है वो रिंग्स जो हैं इस फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर ऑब्टेंड हो रही हैं। तो बच्चे जब इस टाइप की रिंग्स ऑब्टेंड हुई तो ये क्या कह रहे हैं, received on the photographic plate a diffraction pattern consisting of number of concentric rings. आगे समझना, similar to that produced by X-rays, कि ये कंसेंट्रिक रिंग्स हमें वैसे ही दिख रही हैं जैसे कि एक्स रेज के केस में ऑब्टेंड होती हैं। Since the X rays are electromagnetic waves, ये कह रहा है कि क्योंकि एक्स रेज जो हैं वो हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, that is they are confirmed to have wave character. तो इससे ये पता चला कि एक्स रेज जो होती हैं उनकी रिंग्स जो ऑब्टेंड होती हैं फोटोग्राफिक प्लेट पे वो ऐसी ही होती हैं और उनका वेव करेक्टर होता है। Therefore electrons must also have wave character. तो उन्होंने कहा कि it means कि जो इलेक्ट्रॉन्स का करेक्टर है वो भी वेव करेक्टर है, सिर्फ इसी बेसिस पे कि जो फोटोग्राफिक प्लेट थी उस फोटोग्राफिक प्लेट पे कंसंट्रेटिंग रिंग्स जो थी वो ऑब्टेंड हो रही थी, कैसे वाली, जो कि एक्स रेज के केस में ऑब्टेंड होती हैं, क्योंकि एक्स रेज का क्योंकि एक्स रेज का हमारे पास वेव नेचर होता है, एक्स रेज का हमारे पास वेव नेचर होता है, तो उन्होंने कहा कि अगर एक्स रेज का वेव नेचर होता है और ऐसे वाली रिंग्स ऑब्टेंड हो रही हैं फोटोग्राफिक प्लेट पे, तो उन्होंने कहा कि यही वाली रिंग्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स के केस में ऑब्टेंड हो रही हैं, तो उन्होंने कहा कि it means electron का भी कौन सा नेचर है, वेव नेचर है। तो ये प्रूव हो गया बच्चे कि इलेक्ट्रॉन्स का कौन सा नेचर है, वेव नेचर है। तो एक बात तो प्रूव हो गई कि इलेक्ट्रॉन्स का वेव नेचर है, लेकिन अब दूसरी बात प्रूव करनी थी कि पार्टिकल नेचर, कि इलेक्ट्रॉन्स का पार्टिकल नेचर है या नहीं है। तो बच्चे मैंने अभी आपको क्या बताया कि इससे पहले हमने एक प्रोसेस जो है वो पढ़ा स्किंटिलेशन, शुरू से हम पढ़ते आ रहे हैं, फर्स्ट यूनिट से मैंने आपको बताया कि स्किंटिलेशन एक प्रोसेस होता है। I hope आपको याद होगा, अगर नहीं है याद तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हमने किए कि जिनके ऊपर स्किंटिलेशन के बारे में मैंने आपको बताया। लाइक रिसेंटली हमने क्या किया था, एक रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में हमने पढ़ा था कि रदरफोर्ड साहब क्या करते हैं कि यहाँ पे जो उन्होंने वो रखा था पोलोनियम और रेडियम, और स्लिट रखने के बाद आगे गोल्ड फाइल रखी थी, और गोल्ड फाइल को उसके इर्द गिर्द क्या रखा था, एक जेड एन एस स्क्रीन रखी थी। मीन्स उसको कोट किया था किसे, जेड एन एस स्क्रीन से, जेड एन एस से, जिंक सल्फाइड से। तो बच्चे क्या होता है कि जब यहाँ से ये अल्फ़ा रेडिएशंस जाती हैं तो पास होके यहाँ पे जब ये जेड एन एस स्क्रीन पे पड़ती हैं तो यहाँ पे डॉटेड स्ट्रक्चर्स लाइक जो है वो रेट, रेट हो जाते हैं। ये जो डॉटेड लाइक स्ट्रक्चर, ये जो जेड एन एस स्क्रीन है, ये इसको इसके ऊपर जब आके पड़ती हैं तो क्या हो जाता है, यहाँ पे डॉट लाइक स्ट्रक्चर हो जाता है। तो ये जो डॉट लाइक स्ट्रक्चर पड़ जाता है, ये इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्किंटिलेशन कहते हैं। मैंने आपको समझाया हुआ है। तो ये स्किंटिलेशन मैंने आपको एग्जांपल दी थी फर्स्ट यूनिट में कि मान लो आपने कहीं पे फ्लोर पे क्या किया, आ, आपने फ्लोर पे पाउडर डाल दिया, आपने फ्लोर पे पाउडर डाल दिया और अब आप उसके ऊपर अपना हाथ रख रहे हो। तो जब आप अपना हाथ रखोगे तो आपका हैंड जो है वो ऐसे बन जाएगा, आपका हैंड बन जाएगा। तो it means क्या है कि आपका हैंड का पार्टिकल नेचर है, उसका कुछ मास है कि जिससे इस पाउडर के ऊपर जाके इमेज बनी। तो सिमिलरली जब जेड एन एस स्क्रीन के ऊपर जाके रेडिएशंस पड़ रही हैं, इलेक्ट्रॉन्स पड़ रहे हैं, तो वहाँ पे डॉट लाइक स्ट्रक्चर जो है वो प्रिपेयर हो रहा था। तो इसी डॉट लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहा था? स्किंटिलेशन कहा था। तो बच्चे स्किंटिलेशन के प्रोसेस से ये प्रूव होता है कि इलेक्ट्रॉन्स के अंदर पार्टिकल नेचर है, इलेक्ट्रॉन्स का एक पार्टिकुलर मास है, जिसकी वजह से जब वो जाके जेड एन एस स्क्रीन के ऊपर हिट करती हैं तो वहाँ पे डॉटेड स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं। तो स्किंटिलेशन से ये प्रूव हो गया कि इलेक्ट्रॉन का कौन सा नेचर है, पार्टिकल नेचर है। डेविसन और जर्मर के एक्सपेरिमेंट से इन कंसेंट्रिक रिंग जो फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर ऑब्टेन्ड हुई, उससे पता चला कि इलेक्ट्रॉन का कौन सा नेचर था, वेव नेचर था, क्योंकि ऐसा ही इमेज जो है वो ऑब्टेन्ड हो रहा था एक्स रेज के केस में। और स्किंटिलेशन जेड एन एस स्क्रीन के ऊपर स्किंटिलेशन के प्रोसेस से ये पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन का कौन सा नेचर है, पार्टिकल नेचर है। तो अब क्या हो गया, पार्टिकल नेचर भी है इलेक्ट्रॉन्स का और वेव नेचर भी है, ठीक है। तो इससे हम क्या कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स का वेव नेचर होने के साथ साथ इलेक्ट्रॉन्स का पार्टिकल नेचर भी है, जिससे हम ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन का कौन सा नेचर है, ड्यूल नेचर है। ये प्रूव हो चुका, डेविसन और जर्मर ने कहा कि इलेक्ट्रॉन्स का कौन सा नेचर है, वेव नेचर है, वो जो फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर ऑब्टेंड हुआ, और स्किंटिलेशन के प्रोसेस से ये प्रूव हो गया कि इलेक्ट्रॉन का कौन सा नेचर है, पार्टिकल नेचर है। तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो एटम के अंदर होते हैं और एटम से मिलके मैटर बनते हैं। तो हम कह सकते हैं कि मैटर का जो नेचर है वो क्या है, ड्यूल नेचर है। I hope आप समझ गए होंगे। इसके बाद जो है वो हमने इक्वेशंस जो है वो सॉल्व करनी है, लेकिन इक्वेशंस सॉल्व करने से पहले आपको इन एक्सपेरिमेंट्स के बारे में पता होना चाहिए था। Thank.